राजवंशीय उत्तराधिकार की नीति अपनाने वाली पहली सरकार थी। नतीजतन ज़िया चीन का पहला राजवंश था। लंबे समय से बाद के चीनी इतिहासकारों के एक पौराणिक निर्माण के रूप में माना जाता है। बीसवीं शताब्दी की खुदाई ने उन साइटों को उजागर किया जो पहले के इतिहासकारों के खातों में विवरण के अनुरूप थे। ज़िया राजवंश को शांग राजवंश सी डॉट एक छः शून्य शून्य एक शून्य चार छः बी सी ई द्वारा उखाड़ फेंका गया था, जो एक अधिक ऐतिहासिक रूप से निश्चित सरकारी इकाई थी, जिसे झोऊ राजवंश एक हज़ार छियालीस से दो सौ छप्पन ईसा पूर्व द्वारा उखाड़ फेंका गया था। ज़िया राजवंश का दावा करने वाला तर्क एक पौराणिक निर्माण है, जिसमें दावा किया गया है कि झो और बाद में राजवंश यह स्पष्ट करना चाहते थे कि पिछले लोगों ने अनैतिक आचरण के माध्यम से शासन करने का अधिकार खो दिया और इसलिए एक प्रोटो राजवंश बनाया। ज़िया इसके लिए एक पूर्व ऐतिहासिक मॉडल के रूप में। कई विद्वान आज भी यह मानते हैं कि ज़िया राजवंश एक मिथक है, लेकिन यह समझाने के लिए नुकसान में लगता है कि क्यों उजागर किए गए भौतिक साक्ष्य उनके दावे के खिलाफ तर्क देते हैं। जो लोग मानते हैं कि ज़िया राजवंश एक वास्तविकता थी, वे एक समान नुकसान में हैं कि अब तक उजागर किए गए स्थलों में से कोई भी सकारात्मक रूप से खुद को ज़िया राजवंश से संबंधित नहीं पहचानता है और आसानी से शुरुआती शांग राजवंश की इमारतों के रूप में व्याख्या की जा सकती है। ज़िया का उदय। सिमा कियान 145 से छियासी ईसा पूर्व जैसे इतिहासकारों के अनुसार एक बार हुआंगती हुआंगड़ी सम्राट नाम का एक महान शासक था, जिसे पीले सम्राट के रूप में जाना जाता था, जो 2697 से 2597 ईसा पूर्व के बीच शेडों के क्षेत्र पर शासन करने के लिए आदिवासी प्रणाली पूर्वैतिहासिक चीन से उभरा था। पीले सम्राट ने चीनी संस्कृति का निर्माण किया और सरकार का एक रूप स्थापित किया जो सदियों तक चलेगा। उन्हें संगीत वाद्ययंत्रों का आविष्कार करने, रेशम के उत्पादन को विकसित करने, कानून और रीति रिवाजों को स्थापित करने और चिकित्सा और कृषि के विकास का श्रेय दिया जाता है। उनकी मृत्यु के बाद उन्हें हुआंगलिंग काउंटी, शानक्सी प्रांत में मकबरे में दफनाया गया, जो आज एक लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है। हुआंगती को उनके पोते जुआनक्सु ने सफल बनाया, जो प्रसिद्ध पांच सम्राटों में से एक थे जिन्होंने जिया जनजाति की स्थापना की थी। अपने प्रतिद्वंद्वियों को हराने के बाद जिया ने सम्राट याओ के नेतृत्व में चीन में पहला राजवंश स्थापित किया। याओ ने महान महलों का निर्माण करने का आदेश दिया और झोपड़ियों के छोटे गांव शहरी केंद्रों में विकसित हुए। उन्हें एक महान दार्शनिक राजा माना जाता है जिन्होंने अपने लोगों पर बुद्धिमानी से शासन किया और हुआंगती के उपदेशों का पालन करते हुए उनके सर्वोत्तम हित में काम किया। यू के शासन को जिया राजवंश की शुरुआत माना जाता है और उन्हें बाढ़, संन्याओ और स्थिर सरकार की स्थापना पर उनकी जीत के लिए मनाया जाता है। बाढ़। याओ को अपने शासनकाल के दौरान पीली नदी की बाढ़ को नियंत्रित करने में एक गंभीर समस्या थी, जिसने कृषि को बाधित करने के साथ साथ अपने लोगों को डूबने या विस्थापित करने के लिए बाधित किया था। उन्होंने इस स्थिति का ख्याल रखने के लिए गन नाम के एक व्यक्ति, कई खातों में एक अर्धदेवता के रूप में सम्मानित, को नियुक्त किया।
गन ने बाढ़ को रोकने के लिए नौ साल तक कोशिश की, लेकिन हर साल पानी मजबूत होता गया और अधिक भूमि को कवर किया गया और लोग मारे गए। अंत में गन ने डाइक की एक श्रृंखला का निर्माण किया, जिससे उन्हें उम्मीद थी कि वे पानी को वापस पकड़ लेंगे, लेकिन बांध ढह गए, जिससे और विनाश और मृत्यु हो गई। याओ ने इस समय तक अपने उत्तराधिकारी यूशुन को शासन छोड़ दिया था, जो पानी को नियंत्रित करने में गन की विफलता से प्रसन्न नहीं थे। कहानी के कुछ संस्करणों के अनुसार गन ने तब खुद को मार डाला, जबकि दूसरों के अनुसार उन्हें यूशुन द्वारा कैद कर लिया गया था और अभी भी अन्य रिपोर्ट करते हैं कि उन्होंने खुद को पहाड़ों पर निर्वासित कर लिया था। उनके जाने के बाद सम्राट शुन ने गन के बेटे यू को काम पूरा करने और बाढ़ को रोकने के लिए नियुक्त किया। You the great. You ने अपने पिता की गलतियों से सीखा। गन ने खुद से बहुत कुछ करने की कोशिश की थी, मदद की अपनी जरूरत को कम करके आका था और अपनी क्षमताओं को कम करके आका था। उन्होंने प्रकृति की शक्तियों के प्रति सम्मान के बिना भी काम किया था और इसके साथ काम करने के बजाय पानी के खिलाफ काम किया था। यू ने आसपास की जनजातियों की सहायता को सूचीबद्ध किया और उन्हें नहरों का निर्माण किया जो पानी के साथ काम करेंगे ताकि इसे समुद्र में अपनी तरह की ओर ले जाया जा सके। यू की परियोजना तेरह साल तक चली और वह अपने काम के लिए इतना समर्पित था कि वह एक बार भी अपने घर नहीं गया, भले ही वह अपने काम में तीन बार पास हुआ। यू की पत्नी और युवा बेटा उसे पास करते समय पुकारते थे और उसके सहयोगी उसे आराम के लिए घर जाने के लिए प्रोत्साहित करते थे, लेकिन यू अपना काम तब तक नहीं छोड़ता जब तक कि वह पूरा नहीं हो जाता। उन्होंने दावा किया कि कई ऐसे थे जो बेघर थे, जिन्होंने बाढ़ में अपनी पत्नियों और बच्चों को खो दिया था और उन्हें नहीं लगा कि समस्या हल होने तक उन्हें आराम करना चाहिए। उनके काम के प्रति उनकी एकल मानसिकता और समर्पण ने उनके आसपास के लोगों को प्रेरित किया जो उन्हें एक रोल मॉडल के रूप में देखते थे और तब तक कड़ी मेहनत करते थे जब तक कि नदी का पानी समाहित नहीं हो जाता था और बाढ़ नहीं आती थी। एक बार पानी की समस्या हल हो जाने के बाद शुन को यू पर बहुत गर्व हुआ और उसे अपनी सेना की कमान सौंप दी। यू ने अपने आदमियों को सैन्याओं के खिलाफ नेतृत्व किया, जो जिया के प्रति शत्रुतापूर्ण जनजाति थी जिसने लगातार अपनी सीमाओं पर छापा मारा। उसने सन्मियाओं को हराया और उन्हें भूमि से निकाल दिया और अपनी जीत के इनाम के रूप में शुन ने उसे सिंहासन का उत्तराधिकारी घोषित किया। ज़िया राजवंश। एडास्कास दो, सार्वजनिक डोमेन। यू के शासन को ज़िया राजवंश की शुरुआत माना जाता है और उन्हें न केवल बाढ़ और सन्मियाओं पर अपनी जीत के लिए बल्कि एक स्थिर केंद्र सरकार की स्थापना और देश के नौ प्रांतों में संगठन के लिए जाना जाता है ताकि इस तरह के एक विशाल क्षेत्र को और अधिक प्रबंधनीय बनाया जा सके। यू की मृत्यु और जिया का पतन। यू ने 45 वर्षों तक शासन किया और अपनी मृत्यु पर अपने बेटे क्यूई को अपना उत्तराधिकारी नामित किया। क्यूई महान बाढ़ के समय एक युवा लड़का था और कई लोग उसे इस कहानी के लिए प्यार करते थे कि कैसे उसके पिता ने बाढ़ को रोकने तक घर लौटने से इनकार कर दिया और कैसे युवा क्यूई ने अपने पिता की अनुपस्थिति को इतनी अच्छी तरह से बोर कर दिया। यू ने अपने मंत्री को उत्तराधिकारी के रूप में नामित करने का इरादा किया था, अपने बेटे को शासन का बोझ नहीं देना चाहते थे, लेकिन इतने सारे लोगों ने क्यूई का पक्ष लिया कि यू के पास कोई विकल्प नहीं था। क्यूई को अपना उत्तराधिकारी नामित करने में यू ने वंशवादी उत्तराधिकार की नीति शुरू की।
क्यूई का बेटा ताई कांग एक गरीब शासक था, लेकिन उसके कई उत्तराधिकारी अत्यधिक कुशल थे और कई आविष्कारों और नवाचारों को बाद के जिया के लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है, जैसे कि युद्ध में कवच का विकास और युद्ध में शिष्टता के नियम। क्यूई के बाद चौथा शासक महान नायक शाओ कांग था, जिसने देश को पुनर्जीवित किया और कई किंवदंतियों के माध्यम से जाना जाता है जो उसकी कहानियों को बताता है। एक हज़ार सात सौ नवासी माइनस एक हज़ार सात सौ अट्ठावन ईसा पूर्व के शासन में ज़िया राजवंश का पतन शुरू हुआ, जो शासन की जिम्मेदारियों की तुलना में मजबूत पेय की अधिक परवाह करते थे। वह गांव द्वारा सफल हुआ, जोफा द्वारा सफल हुआ, जिनमें से किसी ने भी किसी के जीवन को बेहतर बनाने के लिए बहुत कुछ नहीं किया, लेकिन खुद को। अंतिम सम्राट जी 1728 से 1675 ईसा पूर्व था, जिसे एक अत्याचारी के रूप में जाना जाता था और जिसने शासन करने के लिए स्वर्ग का जनादेश खो दिया था। उन्हें तांग ने उखाड़ फेंका, जिन्होंने शांग राजवंश की स्थापना की। पौराणिक कथा बनाम इतिहास। उपरोक्त में से अधिकांश को 1920 के सीई से 1960 के मध्य तक पौराणिक कथाओं पर विचार किया गया था, जब इतिहासकारों की कहानियों की पुष्टि करने के लिए पुरातात्विक साक्ष्य उभरने लगे थे। अब भी विद्वानों की सहमति यह है कि ज़िया राजवंश का इतिहास काफी हद तक पौराणिक है, भले ही ऐसा राजवंश वास्तव में मौजूद था। संदेह बढ़ गया क्योंकि ज़िया राजवंश के शुरुआती खाते नहीं थे और क्योंकि इसके अस्तित्व के लिए कोई भौतिक प्रमाण नहीं था। यह सोचा गया था कि इतिहासकारों, विशेष रूप से प्रसिद्ध सिमा कियान ने चीन में वंशवादी परिवर्तन को समझाने और सही ठहराने के लिए ज़िया राजवंश को एक मॉडल मिसाल के रूप में बनाया। विद्वान जस्टिन विंटल यह बताते हैं, सिमा का एक विशिष्ट राजनीतिक उद्देश्य था पौराणिक आंकड़ों और घटनाओं को विश्वसनीयता देने में। उनके विचार में, जैसा कि दूसरों के विचार में, शासक स्वर्ग के जनादेश द्वारा शासन करने के हकदार थे। यदि उन्होंने गलत शासन किया तो वह लाइसेंस जब्त कर लिया गया। पीले सम्राट और यू सहित उनके उत्तराधिकारियों ने न केवल सभ्यताओं की सभी आवश्यक चीजों का आविष्कार किया, बल्कि एक मॉडल सरकार प्रदान की। मानव भ्रष्टाचार के परिणामस्वरूप हालांकि यह दैवीय रूप से स्थापित आदेश जल्द ही ध्वस्त हो गया और इस तरह परिचित वंशवादी चक्र शुरू हुआ। एक नया शासन सत्ता में आता है, लेकिन जल्द ही या बाद में शासन करने का दैवीय अधिकार खो देता है, जिस बिंदु पर इसे दूसरे द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है जो जनादेश का आनंद लेता है। और जनादेश की यह हस्तांतरणीयता सिमा सुझाव देती है, इतिहास तीन का अंतर्निहित सिद्धांत है। जिया राजवंश की पौराणिक व्याख्या को 1960 बटा 1970 के दशक में महलों और चार दीवारों वाले घरों, पहले के दौर के घरों से अलग, की खोज के साथ चुनौती दी गई थी, जो इतिहासकारों के विवरणों से मेल खाते थे जिन्होंने जिया राजवंश पर सदियों बाद लिखा था। जिया के अस्तित्व के और सबूत तब से खोजे गए हैं, लेकिन इनमें से किसी भी संरचना पर कोई लिखित रिकॉर्ड सकारात्मक रूप से उन्हें जिया के निर्माण के रूप में नहीं पहचानता है और इसलिए बहस जारी है कि क्या चीन का पहला राजवंश एक वास्तविकता थी या बाद के लेखकों का राजनीतिक रूप से प्रेरित निर्माण।